ओम श्यांति फ्रेस्ट योग की स्थिती को प्राप्त करने के लिए हमें देहे और देहे के संबंधों से उपर उठना होता है क्योंकि आत्मा यदि देहे के अटेश्मेंट में अख्री हुई है तो उसका उद्धी योग उपर बावा के पास नहीं जा सकता और देधारीों की याद चाहे वो महुबस हो चाहे अकर्षण वस हो मन उसको योग उपर नहीं होने देती फिदेधारियों में आजकल संबंधों में कतुता भी बहुत है उनका व्यवार भी योग उपर नहीं होने देता इसलिए उनके प्रती आत्मिक भावधारन करने वाले, उनके प्रती साक्सी भावधारन करने वाले, कि ये सभी आत्में अतना पार्ट बजा रही हैं, जो इनों हमें कल्प पहले किया था, वही कर रही हैं, ऐसी आत्में ही योग की स्थिति को प्राप्त करती हैं, तो हमें ध्यान रखना है कि हमारा वुद्धियोग देधारियों में ही नाटता हुआ हो, नए संबंद भी जोडने में हम न लग जाएं, कभी-कभी दूसरों को मदद देने के लिए हम नए संबंद स्थापित कर लेते हैं, हमारी भावनाएं भी सुद्ध और सेष्ट होती है तन्तु ये बंधन बन जाते हैं, ये संबंद मनुस को कहीं न कहीं ऊपर जाने में रुकावत पहला करते हैं, इसलिए बाबा कहते हैं, दे सहिद्धे के सभी धर्मों को भूलो, तो हम सभी इस पर बहुत ध्यान देंगे और याद रखेंगे, कि अन्त में ऐसी श्थिती हो कि सिवाए एक के और कुछ भी याद नाए, जिनके परती आपकी जिम्मेदारी होगी, वो आपको याद आएंगे अवश्य, तन्तु यदि आप पहले से ही ये द्रड़ कंकल कर दें, कि इन सब का जिम्मेदार बाबा है, और ये सभी आत्में अपना अपना स्रेश्थ और ये विजए भी जहता है कि हमारे बाद इनका क्या होगा, इस से आप मुर्थ हो जाएगे, बच्चों का क्या होगा आपके जाने के बाद, आपकी पत्नी का क्या होगा, ये सभी चिन्ता बाबा को अर्भित करने वाले, ऐसे बेशिकर बादसा सच्य योग के अधीकारी बन जाती हैं तो आईए संगम युग पर हम एक ही लक्स बनाएं कि हमें यव युख्थ हो कर जन्म जन्म के विकर्मों को नस्ट करना है थाकि हम सजाओं से भी मुख्थ हो जाएं और वर्तमान में भी हम स्रेश्टिस्टिती सर्व उसके सुक परमानंद को प्राप्त करें तो कि जिनके भी करम विनास नहीं होंगे, उनकी सजाएं भी बहुत मारी होती हैं, जो हम देखते आ रहे हैं, देख रहे हैं, सच मुझ सच्च तो यही है, कि अब सब के हिसाब किताब चुप्चु करने की गोडली मिस्नरी तिवर हो चुकी है, और अब कोई भी अपने भी कर कि सजाओं से भच नहीं सकेंगे, जिनोंने यग में विगण डाले, जिनोंने इन एलुप्रिती का मारग पनाया जुनोंने ऐसा करने के लिए दूसरों को भी प्रोक्षान किया वो सबब इन कर्मों की सजाएं पाएंगे इसलिए हमें बहुत अच्छी करें योग्युक्त रहकर अपने सभी विकर्मों को डगद कर लेना चाहिए ताकि हमारी गतिवी स्रेष्ठों और अंत में कोई भी विकर्म हमें अपनियों आकर्षित न करें होता यही है कि ये विकर्मों का बोज ये बंधन भी आत्मा को बहुत आकर्षित करता है हम इनसे उपर उठ जाएं तो चलें आज हम एक से लगातार बुद्धियों जोडें और जिस पर भी हमारी नजर जाए उसको हम आत्मिक दरश्टि से ही नहा रहें और यभ्यास करें कि ये सभी आत्माएं अपना-पना पार्ट लेकर रही हैं हम इनके जिम्मेदार नहीं इन सबके जिम्मेदार बाबा है पर इस से स्वयम को हलका करें और अपनी योव्योग पिस्थिती को निरंग कर बढ़ाते चलें ओम श्याम श्याम